हाँ MS Word में मुझे एक डेटा दिया गया है इस तरीके से। अब कंडीशन ये है कि इस डेटा को कन्वर्ट करना है आपको टेबल में। तो ये डेटा टेबल में कन्वर्ट कैसे होगा, इसको आपको सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको प्रेस करना है alt N T V. Alt N T V press करने के बाद यहाँ पर आपको टेबल कन्वर्ट टू टेबल का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको स्पेसिफिक क्या करना है कि फिक्स्ड कॉलम विड्थ, कितने कॉलम रखने हैं आपको, यहाँ पर हमारे फोर कॉलम्स हैं, तो हम यहाँ फोर कॉलम रखने वाले हैं। और यहाँ नीचे सेपरेट टेक्स्ट एट, यहाँ पे अदर में जाके आपको यहाँ पुट करना है स्पेस और उसके बाद करना है आपको ओके। और जैसे ही आप ओके करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपकी टेबल कन्वर्ट हो चुकी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।